नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका Sarkari Pariksha चैनल के इस current affairs सीरीज में। गाइज आज की वीडियो में भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस होने वाले हैं और ये बहुत ही रिलेवेंट हैं आपके आने वाले competitive exams के लिए। सो वीडियो को पूरा देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा और जो भी जानकारी इंपॉर्टेंट लगे आप उस जानकारी को याद करें, साथ में नोट जरूर कर लिया करें, क्योंकि ये जानकारी ऐसी होती है जिसपे बेस्ड सवाल बन सकते हैं आपके आने वाले competitive exams में, राइट। तो शुरू करते हैं हमारा आज का ये वीडियो और देखते हैं first question. So first question है, According to the new ordinance issued by the government, the tenure of the directors of Central Bureau of Investigations and Enforcement Directorate will now be for how many years? सरकार द्वारा जारी नए अध्यादेश के अनुसार केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी सीबीआई और प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी के निदेशकों का कार्यकाल अब कितने साल का होगा? तो ऑप्शंस यहाँ पे गिवन है 1 ईयर, 2 इयर्स, 3 इयर्स या 5 इयर्स। तो सही ऑप्शन मैं आपको बता दूं, यहाँ पे सही ऑप्शन यहाँ पे है 5 इयर्स जी, यानी करेक्ट आंसर क्या है डी। आप, अ, ये, अ, समय याद कर लें। और देखिए यहाँ पे बात की जा रही है ऑर्डिनेंस की, यानी कि, अ, अ, जो इंडिया के प्रेसिडेंट हैं श्री रामनाथ कोविंद, उन्होंने दो ऑर्डिनेंस पे हस्ताक्षर किए हैं और ये दो ऑर्डिनेंस सेंट्रल गवर्नमेंट को अलाउ करते हैं कि वो सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन यानी सीबीआई और एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट यानी ईडी के डायरेक्टर्स का टेन्योर बढ़ा पाए। मतलब कि सेंट्रल गवर्नमेंट अब, अ, सीबीआई और ईडी के डायरेक्टर्स का टेन्योर बढ़ा सकती है। और, अ, अभी ये जो, अ, मैक्सिमम टाइम पीरियड रखा गया है वो 5 साल के लिए रखा गया है और अभी प्रेजेंट में ये जो, अ, टाइम पीरियड है वो 2 साल के लिए है। मतलब कि अभी तक जो डायरेक्टर्स काम कर रहे थे उनकी जो अपॉइंटमेंट होती थी वो 2 साल के लिए रखी जाती थी, लेकिन अब यहाँ पे एक, अ, जो भी प्रेजेंट डायरेक्टर्स हैं उनके, अ, 3, अ, एक तरीके से एनुअल एक्सटेंशंस दिए जाएंगे, मतलब कि उनका पूरा का पूरा 5 साल का अब यहाँ पे टेन्योर माना जाएगा, राइट। तो अपने आप में काफी इंपॉर्टेंट है और ये जो ऑर्डिनेंस हैं इनको भी एक तरीके से, अ, आपको इस पे सरसरी निगाह मार लेनी चाहिए कि ये जो ऑर्डिनेंस हैं या ये जो, अ, इंस्टीट्यूशंस हैं यानी कि सीबीआई और ईडी, ये किस एक्ट के तहत काम करते हैं और, अ, बेसिकली अभी ये जो ऑर्डिनेंस आया है वो किस तरीके से इन एक्ट को इंपैक्ट करता है या, अ, आने वाले समय में इसमें क्या अमेंडमेंट हो सकती है उन एक्ट्स में, राइट। तो आप इन सारे एस्पेक्ट्स में इसको डिटेल में पढ़ लें। और जैसे मैंने आपको पहले भी बताया है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट के महत्वपूर्ण इंस्टीट्यूशंस हैं उनके बारे में आपको स्टेटिक जानकारी जरूर हासिल कर लेनी चाहिए। हमेशा आप, आपको उनके टर्म में अपडेटेड रहना चाहिए। उसमें जो भी चेंजेस होते हैं, जो भी नई अपॉइंटमेंट्स होती हैं, उनके टर्म में आपको अपडेटेड रहना चाहिए। और एक, अ, ऑर्गेनाइजेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से उसको भी पढ़ना चाहिए, इंस्टीट्यूशंस के रूप में आपको पढ़ना चाहिए कि उसमें किस तरीके से अपॉइंटमेंट्स होती हैं या जो भी महत्वपूर्ण पद है उस महत्वपूर्ण पद की महत्वपूर्ण रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या होती हैं, ये सब आपको मालूम होना चाहिए। इनके टर्म में क्वेश्चन बनते रहते हैं, राइट। तो आप इसको डिटेल में पढ़ सकते हैं, क्वेश्चन बन सकता है। नाउ देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
Which Indian player has been appointed by the BCCI at the head of National Cricket Academy NCA? राष्ट्रीय क्रिकेट अकादमी एनसीए के प्रमुख के रूप में किस भारतीय खिलाड़ी की नियुक्ति बीसीसीआई द्वारा की गई है? तो यहाँ पे ऑप्शंस गिवन है मोहम्मद कैफ, वीवीएस लक्ष्मण, राहुल द्रविड़ या एम एस धोनी। तो सही ऑप्शन जान लें, सही ऑप्शन यहाँ पे है वीवीएस लक्ष्मण। जी, वीवीएस लक्ष्मण को ये जिम्मेदारी दी गई है, यानी कि उन्हें नेशनल क्रिकेट अकेडमी एनसीए के हेड के रूप में अपॉइंट किया गया है, राइट। मतलब कि एनसीए के नए हेड होंगे वीवीएस लक्ष्मण। उनके पहले एनसीए के जो हेड रहे हैं वो रहे हैं राहुल द्रविड़, राइट। और इन्हें 2019 में अपॉइंट किया गया था इस पद पर, और इस पद पर रहते हुए राहुल द्रविड़ ने काफ़ी बेहतरीन काम किया है। मतलब कि इनकी गाइडेंस में इस एकेडमी के जो यंग क्रिकेटर्स रहे हैं उनको काफ़ी लाभ पहुंचा है, उनको अपने स्पोर्ट करियर में एक तरीके से काफ़ी अहम योगदान मिला है राहुल द्रविड़ के मेंटोरशिप का, उनके गाइडेंस का, राइट। लेकिन अब राहुल द्रविड़ को यह पद छोड़ना पड़ रहा है बिकॉज आपको मालूम होना चाहिए कि राहुल द्रविड़ को इंडियन क्रिकेट टीम के हेड कोच के रूप में अपॉइंट किया गया है, यानी कि इंडियन क्रिकेट टीम में अब राहुल द्रविड़ के जो एक्सपर्टीज हैं उनका एक तरीके से योगदान मिलेगा और डेफिनेटली एक नई ऊंचाई हासिल कर सकती है इंडियन क्रिकेट टीम, राइट। तो यहाँ पे राहुल द्रविड़ को भी आपको एक पर्सनैलिटी के रूप में पढ़ लेना चाहिए, मतलब कि इनके करियर के बारे में डिटेल में आपको पढ़ लेना चाहिए, वीवीएस लक्ष्मण के रूप में आपको पढ़ लेना चाहिए। इनफैक्ट यहाँ पे जितने भी ऑप्शंस हैं सबके बारे में आपको डिटेल में जरूर पढ़ लेना चाहिए। इनके द्वारा जो रिकॉर्ड्स बने हैं उनको तो जरूर याद कर लेना चाहिए, रिकॉर्ड्स के टर्म में भी क्वेश्चंस बनते रहते हैं, राइट। तो काफी इंपॉर्टेंट है, इसके डिटेल में जरूर जाएं और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को याद करें। नाउ देखते हैं next question. Which of the following book has been released by Doctor Ajay Kumar, Defence Secretary of India? Bharat के रक्षा सचिव डॉक्टर अजय कुमार द्वारा इनमें से किस पुस्तक का विमोचन किया गया है? तो यहाँ पे ऑप्शंस गिवन है the secret of earning, force in statecraft, unshaking India या इकोनॉमिस्ट गांधी। तो सही ऑप्शन यहाँ पे है, यहाँ पे सही ऑप्शन है फोर्स इन स्टेट क्राफ्ट। जी, तो सही ऑप्शन आप जान लें, याद कर लें और इसको अच्छे से एक तरीके से डिटेल में पढ़ सकते हैं कि इस बुक में क्या नरेशन रखी गई है या ये किन चीज़ों को बताती है, राइट। तो थोड़ा सा मैं आपको बता दूं, यहाँ पे देखिए आप जो यहाँ पे डॉक्टर अजय कुमार हैं उनके बारे में तो आप यहाँ पे देख ही पा रहे हैं, वो डिफेंस सेक्रेटरी ऑफ इंडिया हैं और उन्होंने इस बुक का विमोचन किया है जिसका नाम है फोर्स इन स्टेट क्राफ्ट। लेकिन थोड़ा सा आप यहाँ पे जान लीजिए कि ये बुक है क्या, ये क्या नरेट करती है या किस सब्जेक्ट के बारे में है। तो मैं आपको बताऊं कि यह पुस्तक आतंकवाद विरोधी अभियानों, उत्तर पूर्व यानी कि नॉर्थ ईस्ट में जो संघर्ष चल रहा था उसके टर्म में, और जो एयर जो हमारा डिफेंस है यानी कि एयर फोर्स जो है उसका किस तरीके से उसमें टाइम टू टाइम चेंजेज आए हैं, किस तरीके से समय के साथ उसमें बदलाव आया है, उसकी पावर बढ़ी है और परमाणु शक्ति के रूप में भारत की जो क्षमता विकसित हुई है, इन सारे विषयों के टर्म में या इन सारे विषयों का ही एक संकलन है book force in statecraft, right. तो काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है, जरूर इसमें एक तरीके से जो डिफेंस सिस्टम रहा है या जो महत्वपूर्ण संघर्ष रहे हैं और उन संघर्षों में डिफेंस सिस्टम का किस तरीके से योगदान रहा है, जरूर ये बुक बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर रही होगी, राइट। तो इसको आपको जरूर पढ़ना चाहिए, राइट। और एक तरीके से ये मतलब कि आपको बहुत ही कॉन्सेप्चुअल नॉलेज दे सकती है इंडियन डिफेंस सिस्टम का, और इंडियन डिफेंस सिस्टम का जो डिफरेंट टाइप के स्ट्रगल्स रहे हैं उनमें किस तरीके से योगदान रहा है और उसमें किस तरीके की टेक्नोलॉजी यूज की गई है उसके बारे में भी आपको जानकारी मिल सकती है, राइट। पुस्तक इसलिए भी इंपॉर्टेंट होने वाली है या इंपॉर्टेंट है बिकॉज इसमें जो डिफेंस फोर्सेस के सेवा निवृत्त जो योद्धा हैं या जो वेटरन्स हैं उनके जो संघर्षपूर्ण एक तरीके से करियर रहा है या उनके द्वारा जो लड़े गए युद्ध रहे हैं या उनके जो अनुभव रहे हैं उन सारे अनुभवों को इसमें संकलित किया गया है, राइट। तो अपने आप में ये एक बहुत ही मतलब इसमें कई सारे डायमेंशंस आ सकते हैं, एक हिस्ट्री के रूप में इस बुक को आप पढ़ सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, जरूर पढ़ना चाहिए। नाउ देखते हैं next question. Who has been appointed as the new Secretary General of Rajya Sabha? Rajya Sabha के नए महासचिव के रूप में किसकी नियुक्ति की गई है? तो यहाँ पे ऑप्शंस गिवन है पीपी के रामाचार्युलू, प्रमोद चंद मोदी, राजीव कुमार या जयराम रमेश। तो सही ऑप्शन जान लें, सही ऑप्शन यहाँ पे है प्रमोद चंद मोदी जी। प्रमोद चंद मोदी को यहाँ बनाया गया है सेक्रेटरी जनरल ऑफ राज्यसभा, यानी कि सेक्रेटरी जनरल ऑफ राज्यसभा जो होंगे अब उनका नाम क्या है? प्रमोद चंद मोदी। नाम आपको अच्छे से याद कर लेना चाहिए और एक नाम आप ये भी याद कर लें, पीपी के रामाचार्युलू। पीपी के रामाचार्युलू को ही रिप्लेस करेंगे प्रमोद चंद मोदी, यानी कि ये दोनों नाम सेक्रेटरी जनरल ऑफ राज्यसभा से लिंक्ड हैं, राइट, याद हो जाना चाहिए। दूसरा मैं आपको बताऊं, बहुत इंपॉर्टेंट ये अपॉइंटमेंट है बिकॉज यहाँ पे राज्यसभा में अगर चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन के बाद कोई महत्वपूर्ण पद होता है तो वो होता है सेक्रेटरी जनरल ऑफ राज्यसभा का, राइट। बिकॉज ये जो सेक्रेटरी हैं इनको बहुत सारे जिम्मेदारियों का निर्वहन करना होता है, मतलब कि जो पार्लियामेंट्री जो डिफरेंट फंक्शंस हैं या जो डिफरेंट एडमिनिस्ट्रेटिव रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं उनका निर्वहन करना पड़ता है, राइट। तो बहुत इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है, आपको डिटेल में जरूर पढ़ लेना चाहिए। साथ में जब आप पार्लियामेंट के बारे में अगर आप पढ़ना चाहें तो पार्लियामेंट्री जो कमिटीज होती हैं उनको भी आपको अच्छे से पढ़ना चाहिए। इन कमिटीज की जो भी मतलब पावर्स हैं, जो भी मुख्य बिंदु हैं, वो सारे के सारे आपको एकदम से रट जाने चाहिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार सवाल इस पर बन चुका है, राइट। नाउ देखते हैं next question.
Which railway station of Madhya Pradesh has been renamed as Rani Kamlapati station? Madhya Pradesh के किस रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर रानी कमलापति स्टेशन किया गया है? तो यहाँ पे ऑप्शंस गिवन है Maihar railway station, Rewa railway station, Habibganj railway station या खांडवा रेलवे स्टेशन। तो सही ऑप्शन जान लें, सही ऑप्शन यहाँ पे है हबीबगंज रेलवे स्टेशन। काफी इंपॉर्टेंट रेलवे स्टेशन है बिकॉज ये एक वर्ल्ड क्लास का रेलवे स्टेशन माना जाता है, बिकॉज यहाँ पे जो सुविधाएं दी जाती हैं वो एयरपोर्ट जैसी सुविधाएं दी जाती हैं, लेकिन अब इसका नाम बदलकर रख दिया गया है रानी कमलापति स्टेशन। जी, नाम आपको याद हो जाना चाहिए। और अगर आप रानी कमलापति के बारे में नहीं जानते हैं तो जरूर डिटेल में जान लें। और एक इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज की आप एक लिस्ट बनाइए, मैंने आपको कई बार बोला है, फिर यहाँ बोल रहा हूँ, इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज की आपके पास एक पतली नोटबुक होनी चाहिए, उसमें उन सारी पर्सनालिटीज के जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, उनकी, उनका जो क्षेत्र रहा है, उस क्षेत्र में उनकी जो उपलब्धियां रही हैं, उन सब के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको नोट करना चाहिए, याद कर लेना चाहिए, क्वेश्चंस बनते रहते हैं, राइट। तो यहाँ पे रानी कमलापति को भी आप अपनी लिस्ट में ऐड कर सकते हैं, इनके बारे में डिटेल में पढ़ सकते हैं। लेकिन थोड़ा सा मैं आपको इनके बारे में बता देता हूँ कि रानी कमलापति कौन थी। तो रानी कमलापति गोंड ट्राइब की आखिरी महारानी मानी जाती हैं और यूं कह लें कि गोंड के शासक और गिन्नौरगढ़ के जो मुखिया थे निजाम शाह, उनकी पत्नी थी। लेकिन निजाम शाह को एक साजिश के तहत उनकी हत्या कर दी जाती है और एक तरीके से रानी कमलापति विधवा हो जाती हैं और उनके राज्य को हड़पने की कोशिश की जाती है, मतलब कि इनको भी और इनके बच्चे को मारने की कोशिश की जाती है और उसके तहत राज्य को हड़पने की कोशिश की जाती है। लेकिन रानी कमलापति काफ़ी एक तरीके से वीरांगना पूर्ण और अपने पराक्रम को दिखाते हुए एक अपने पति की हत्या का बदला लेती हैं। और एक तरीके से मतलब जब आप इनके बारे में पढ़ेंगे तो आपको मालूम होगा कि वाकई में भारत में या वाकई में भारत वीरांगनाओं से काफ़ी समृद्ध रहा है, राइट। तो इनकी इस वीरांगना को ही एक तरीके से ऑनर करने के लिए इस स्टेशन का नाम रखा गया है रानी कमलापति स्टेशन, राइट। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इनके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में जरूर जाएं, जैसे कि जैसे कि एक रानी के रूप में इनके पास और क्या-क्या हुनर थे, राइट। ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, इनके टर्म में क्वेश्चंस बन सकते हैं, राइट। दोस्तों यही थे हमारे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो जरूर आपके आने वाले competitive exams में पूछे जा सकते हैं और इनके टर्म में क्वेश्चंस बन सकते हैं। और जितना हो सके आप इन सारे क्वेश्चंस का टर्म में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है आप उनको याद करें या और ज़्यादा से ज़्यादा रिसर्च करें ताकि क्वेश्चन कहीं से भी बने आप उसको सॉल्व कर पाएँ। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप चैनल में नए हैं तो उसको आप सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इंपॉर्टेंट वीडियोज मिस ना हो। और अगर आप फेसबुक और इंस्टाग्राम पे हैं तो वहाँ भी आप हमको फॉलो करें ताकि इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपसे मिस ना हो। और अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा current affairs पढ़ना चाह रहे हैं तो आप हमारी साइट पे जाइए, वहाँ पे हम आपको डेली न्यूज़ देते हैं पॉइंट वाइज, और वो भी डिफरेंट फील्ड्स की न्यूज़। और इस न्यूज़ में आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगाना पड़ता है, आप थोड़े टाइम में ही बहुत सारे पॉइंट्स को याद कर सकते हैं, समझ सकते हैं, उसको नोट कर सकते हैं और डेफिनेटली वो आपके आने वाले competitive exams के लिए हेल्पफुल होंगे, राइट। तो पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक have a nice day, great day, thank you.